आज हम जान लेते हैं मातृभाषा क्या होती है। माँ द्वारा बोली जाने वाली भाषा जिसे सर्वप्रथम शिशु अर्थात बच्चा सीखता है, मातृभाषा कहलाती है। तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe भी कर लें और जो बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लें। आज हम जान लेते हैं अलंकार क्या होता है। काव्य की शोभा बढ़ाने वाले तत्वों को अलंकार कहते हैं। तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe भी कर लें और जो बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लें। आज हम जान लेते हैं विलोम शब्द क्या है। जो शब्द विपरीत अथवा प्रतिकूल अर्थ के परिचायक होते हैं उनको विलोम शब्द कहते हैं। अर्थात वे शब्द जो विपरीत अर्थ प्रकट करते हैं उनको विलोम शब्द कहा जाता है। तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe भी कर लें और जो बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लें। आज हम जान लेते हैं संस्मरण क्या होता है। पूर्व में अर्थात पहले घटी हुई घटनाओं को वर्तमान में याद करना संस्मरण कहलाता है। तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe भी कर लें और जो बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लें। आज हम जान लेते हैं शब्दशक्ति क्या होती है। शब्दों के अर्थों का बोध कराने वाले अर्थ व्यापारों को शब्दशक्ति कहते हैं। अर्थात शब्दशक्ति वह होती है जो शब्दों के अर्थों का ज्ञान कराती है। तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe भी कर लें और जो बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लें। आज हम जान लेते हैं खंडकाव्य क्या होता है। वह काव्य जिसमें किसी महापुरुष के जीवन के केवल एक ही खंड का वर्णन होता है उसे खंडकाव्य कहते हैं। तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe भी कर लें और जो बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लें। आज हम जान लेते हैं महाकाव्य क्या होता है। वह काव्य जिसमें किसी महापुरुष के संपूर्ण जीवन का वर्णन होता है उसे महाकाव्य कहते हैं। जैसे उदाहरण हो जाएगा रामचरितमानस आदि। तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe भी कर लें और जो बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लें। आज हम जान लेते हैं वाक्य क्या होता है। शब्दों का व्यवस्थित रूप जिससे मनुष्य अपने विचारों का आदान प्रदान करता है उसे वाक्य कहते हैं। तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe भी कर लें और जो बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लें।
आज हम जान लेते हैं आश्रय क्या होता है। जिस व्यक्ति के मन में भाव जागृत हो उसे आश्रय कहते हैं। तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe भी कर लें और जो बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लें। आज हम जान लेते हैं आलंबन क्या होता है। जिसके प्रति स्थायी भाव उत्पन्न हो उसे आलंबन कहते हैं। तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe भी कर लें और जो बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लें। आज हम जान लेते हैं uddipan क्या होता है। भावों को बढ़ाने या उद्दीप्त करने वाले पदार्थ उद्दीपन कहलाते हैं। अर्थात हम कह सकते हैं कि जो पदार्थ भावों को बढ़ा देते हैं उनको हम उद्दीपन कहते हैं। तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe भी कर लें और जो बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लें। Thank you.